सब्सक्राइब किजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और दबाईए नोटिफिकेशन बेल को और पाईए मेरे हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुबास और आप सभी का स्वागत आपके ही अपने क्या और कैसे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाला नोमिनेक्स टोकन के बारे में टीम बिहाइंड नोमिनेक्स टोकन कमपनी का क्या बेक्ग्राउंड है क्या प्रोफाइल है क्या स्टेंग्थ है और क्या क्लाइंट बेस है हमें ये सारा चीज मालूम होना चाहिए बिफोर इन एक रिसेर्च करते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट यूज करना चाहिए विखोर इन्वेश्टमेंट हम देखते हैं कि कौन से mutual fund में हमें investment करना चाहिए कितने size का वो AMC है कौन वहाँ पे हमारे fund को manage करेगा यह सारा चीज तो यहाँ पे भी जरूर देखना चाहिए तो यह सारी जानकारी मैं आपको इस video में देने वाला हूँ जो आपको help करेगा यह decide करने हैं कि आपको यहाँ investment करना चाहिए या नहीं और करना चाहिए तो कितने amount कर करना चाहिए देखिए nominex token एक DeFi based token है जो Binance Smart Chain पे काम करता है यूँ तो market में DeFi trending में और खास कर yield farming के concept ये भी उसी पे काम कर रहा है आप देख रहे हैं बहुत से लोग बहुत सारा investment कर रहे हैं वो देख नहीं रहे हैं कौन team है उसके पीछे क्लाइंट बेस है कुछ भी नहीं और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि future में DeFi का market जो है बहुत बड़ा हो सकता है जी हाँ बहुत बड़ा growth देखने को मिल सकता है लेकिन यहाँ nominex token DeFi के पीछे एक बहुत बड़ा team है जिनके पास बहुत experience है जिनके पास पहले से बहुत बड़ा client base है और उन्होंने एक ऐसा concept लेके आया है जो कि उनका client base काफी जाएदा बढ़ा कर देगा उनके पास कई सारे investors आएंगे क्योंकि बहुत सारे वो benefits दे रहे हैं सबसे पहले समझ लिजिए nominex token एक nominex exchange के तरब से बनाया गया है nominex cryptocurrency exchange है जो पीछले 3 साल से काम कर रही है चलिए आपको दिखाता हूँ वो exchange देखिए यह रहा nominex.io exchange ठीक है यहाँ पे लोग cryptocurrency buy करते हैं hold करते हैं trade करते हैं इनहीं के द्वारा जो है nominex token बनाया गया है अब nominex के कौन CEO है देखिए nominex exchange के यह है CEO पवल असकेटिन cheap executive officer यह रहे Alexander Petrovich nominex के cheap technology officer और यह रहे nominex के cheap experience officer Dennis Gorableb आप इन सब के profile को जाके check कर सकते हैं LinkedIn में देखिए यह रहे CEO पवल असकेटिन आप यहाँ देख सकते हैं इन्होंने कहां से पढ़ाई किया क्या इनका पुराना experience है currently यह किस company में किस position पे हैं इसके बाद देखिए Alexander Petrovich का भी आपको profile LinkedIn पे मिल जाएगा इनके बारें भी आप सारा जानकारी देख सकते हैं और यह रहे Dennis Gorableb तीनों का profile है ठीक है YouTube पे आपको जो है इनका office का भी video मिल जाएगा मैं भी आप लोगों के साथ बहुत जल्द सेयर करूंगा ठीक है तो कौन टीम है आपने देख लिया अब यह देखिए Nominix जो एक्सचेंज है उसका registration certificate Republic of CHLs के द्वारा जो है यह निर्गत किया गया है ठीक है 3rd February 2020 को जो है यह certificate registered हुआ है बना है Nominix Limited के नाम से तो अब चलिए आपको ले चलता हूँ Coin Market Cap के साइट पर और दिखाता हूँ Nominix Exchange का Last 24 Hour का Volume जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा क्या Client Base है Nominix Exchange का कितने यूजर्स वहाँ पे trade करते हैं यहाँ देखिए मैं Coin Market Cap के साइट पर हूँ और यह रहा Last 24 Hour का Volume 743 BTC जबकि आज मैं Sunday को वीडियो बना रहा हूँ Weekends चल रहा है जितने भी Professional Traders हैं जितने भी Trading Companies हैं वह सारे Weekends पे Leave पे रहते हैं वह यहाँ पे कोई trade नहीं करते हैं Otherwise आपको 1500 to 2000 BTC का 24 Hour का Volume देखने को मिलता क्योंकि मैं Regular जो है ट्रैक कर रहा था जबकि अभी Crypto का Bearish Market चल रहा है जब Bullish Market था तो 3000 BTC का यहाँ पे Volume देखने को मिल रहा था तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इनका कितना बड़ा user base है आपको चलिए इंडिया का First Cryptocurrency Exchange JP का Volume दिखाता हूँ Last 24 Hour का देखिए सिर्फ 378 BTC का है जबकि इंडिया में इतने सारे users है फिर भी सिर्फ इतना BTC का यहाँ पे Volume है तो आपको पता चल गया होगा कि Nominix में कितने clients हैं आप देखिए Nominix Exchange जिसके पास पहले से clients हैं वो अपना खुद का एक नया product लाया है जिसके पास experience है वो product लाया है जो उसके users हैं वो उस product को use कर सकते हैं बहुत सारे additional benefits हैं passive income वो गिरा है तो इससे जो है यहाँ पे काफी जादा growth देखने का संभावना है Nominix token में सभी लोग उसे buy करेंगे hold करेंगे क्या benefits है वो सारा मैं आपको बताऊँगा ठेक है अब चलिए आपको दिखाता हूँ Nominix token देखिए coin market cap के ही site पर हूँ और यहाँ listed है Nominix token current price है 4.93 डॉलर यह token 25 February 2021 को launch हुआ है तब उसका price था 10 cents 2-3 months में आप देख सकते हैं इसके price में कितना growth हाया है ठेक है यहाँ देखिए आपको सारा details मिल जाएगा देखने को total supply है NMX token का 2.81,78,485 NMX और max supply है 20.00 NMX यह जो max supply है यह circulation में आने में 72 years का time लगेगा इसी तरह से इसे design किया है ठेक है per day यहाँ पे सिफ 10,000 NMX token जो है वो market में आ सकते हैं per day मतलब कि आप यहाँ एक बार stake करेंगे तो 72 years तक आपको earning मिलेगा तो चलिए अब आपको ले चलता हूँ BSC scan पे और दिखाता हूँ किसके पास कितना NMX token का holding है यहाँ देखिए BSC scan के site पे आ गया हूँ NMX token का total supply 2,84,081,014.7 NMX current price 4.97 डॉलर और market cap देखिए NMX token का इतने डॉलर का है total holders 10,631 अभी काफी कम holders हैं लेकिन यह concept काफी अच्छा है इसके holding के कई सारे benefits हैं तो बहुत चल्द यहाँ आपको काफी growth देखने को मिलेगा अब चलिए आपको holders दिखाता हूँ देखिए NMX token का major holding है NominX exchange के पास जिन्होंने इसे बनाया है approximately 70% का मैंने आपको बताया कि यहाँ 72 years का time लगेगा total tokens का जो है market में circulation में ठीक है धीरे धीरे करके farming के से जो है निकल के यह market के circulation में आएंगे अब देखिए किसी के पास 24.5% का holding है और pancake swap के पास approximately 5% का holding है ताकि वो liquidity प्रुभाइट कर सके उसके बाद आम public के पास 1.something percent का ही holding है तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते है कि इसका demand इतना है और supply काफी कम है तो इसके price में काफी growth देखने को मिलेगा ही मिलेगा और यहां देखिए continuous transfer आपको देखने को मिलेंगे हर second हर minute में जो है यहां token का transfer हो रहा है ठीक है अब चलिए आपको दिखाता हूँ nominex token कहां कहां पर listed है देखिए nominex token nominex exchange पर listed है coingeco, coinmarketcap, dap.com, pancake swap, crypto compare और dap radar पर भी listed है इतने कम समय में इतने जगर पर listing है इस token का तो आप इससे अंदाया लगा सकते है कि इसके पीछे का team कैसा है और किस तर से काम करता है market में बहुत चल आपको एक hype देखने को मिलेगा इस token का ठीक है देखिए यह exchange का token है और हम सब ने देखा है कि exchange का token में बहुत ग्रोध देखने को मिलता है जैसे कि Binance Exchange का BNB Coin और WazirX Exchange का WRX Coin देखिए वो कब आये थे क्या price था और अब कितना price है Binance Exchange का BNB Coin 2017 में आया था तब $1 उसका price था और इसने अपना all time high $690 का लगाया है मतलब कि अगर आप 2017 में 1 lakh का भी investment करते Binance Coin में तो आपका investment 7 crore में convert हो गया होता समझ देए आप WazirX Exchange का WRX Coin 2018 में आया था तब उसका price था $1 उसने अपना all time high $450 का लगाया है समझे कि कितने पैसे बने हैं तो अब तो लोग और जैदा इस token के तरब attract होंगे क्योंकि उनके पास प्रिभियस results है ठीक है और ये जो है NMS token वो उन दोनो token से भी जैदा beneficial है इस वज़े से लोग buy करेंगे और hold करेंगे जैसे कि दूसरे token के holdings पे कुछ बहुत जैदा benefit देखने को नहीं मिलता है लेकिन यहाँ आपको बहुत benefits देखने को मिलेगा ठीक है अब यहाँ देखिए nominex token 25 February 2021 को launch हुआ तब उसका price था 10 cents 2 months पहले token का price था 1 dollar और कल इसने 5 dollar को cross किया है अभी current price 4.97 dollar चल रहा है एक अनुमान लगाया जा रहा है कि within 2 years में nominex token का price 300 dollar to 400 dollar पहुँच सकता है जी हाँ बिलकुल मुझे तो लग रहा है इससे भी जाएदा पहुँच सकता है क्योंकि बहुत potential है बहुत सारे benefits है देखिए आप ये तो समझ गए कि किस ने इसे बनाया टीम का क्या background है क्या profile है क्या उनका strength है कितना उनकी पास clients है कितना experience है और क्या vision है ठीक है बहुत अच्छा concept है exchange के token में हमने पहले भी बहुत सारे growths देखे है लेकिन यहाँ पी बहुत सारे benefits है rewards है affiliate से income है जैसे कि इस token को अगर हम buy करके invest करते है तो हमें passive income मिलता है दूसरा हम यहाँ रैफर करते है तो हमें जो है वो daily का income मिलता है जब तक कि हमारा team member इस platform के साथ बना रहेगा तीसरा हमारे नीचे team में भी काम होता है तो उसके भी investment से जो उसका earning बनेगा उस पे भी हमें income मिलेगा तो यह सारे benefits है जिस वज़ा से इस token को buy करेंगे लोग ठीक है अब लोग buy कर रहे है prices का बढ़ रहा है बहुत से लोगों को इसमें future दिख रहा है इस वज़ा से लोग इसे exchange से भी buy करेंगे जी हाँ नॉमिनेक्स exchange में यह already listed है और वहाँ trade भी होता है यह देखिए ठीक है buy करेंगे और बहुत से लोग buy करके hold करेंगे क्यों एक तो इसके price में अच्छा growth देखने को मिल रहा है दूसरा इसके holding पे भी हमारे को अलग से income मिलता है कितना income मिलता है नेक्स्ट वीडियो किस slab में दिखाऊँगा आपको ठीक है और अगर हम hold करके रखते है तो हमें trading fee में भी discount मिलता है यहाँ देखिए अगर हम NMX token को hold करते हैं और नॉमिनेक्स exchange में trade करते हैं तो first year 50% जो है fee में discount मिलेगा second year 30%, third year 20%, fourth year 15% और 50 year 10% ठीक है यह देखिए इस तर से हमें यहाँ पर discount मिलेगा अब आप कहेंगे कि आप तो नॉमिनेक्स exchange का use नहीं करते हैं ट्रेड नहीं करते हैं लेकिन बहुत से users तो हैं जहां से यह exchange है वहाँ पर तो लोग trade कर रहे हैं तभी तो यहाँ पर 1500 प्लस का आपको daily volume देखने को मिलता है बी टी सी में जी हाँ रुपीज और डॉलर में नहीं 1500 प्लस बी टी सी का volume तो वो सारे लोगों को benefit मिलेगा trade में फी में तो वो जो है इस coin को token को buy करेंगे और hold करेंगे ही करेंगे तो आपको बहुत अच्छा यहाँ पर benefit देखने को मिल सकता है ठीक है नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि यहाँ से आपको कितने तरस से और कितना earning मिल सकता है उसके नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा यहाँ पर आपको किस तर से registration करना है किस तर से buy करना एनमेक्स token को किस तर से stake करना है किस तरसे विट्रो करना है तो आप चैनल के साथ बने रहें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद